हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज लाल मांस बनाएं। यहाँ पर हमने jodhpurspecial mathaniamirch ली हैं। देखिए कितनी लंबी हैं और कुछ इस तरीके से बल खाए हुए हैं। चलिए सबसे पहले इनको सोक कर देते हैं। पानी में हम इसको सोक करेंगे। अगर आपको जल्दी है तो आप गर्म पानी भी ले सकते हैं। 15 से 20 मिनट के बाद इसे हमने ग्राइंड करके इस तरीके से पेस्ट बना लिया है। बेसिकली लाल मांस mathaniamirch से ही बनाया जाता है। अब यहाँ पर गैस पर एक देगची गर्म होने पर हम उसमें देसी घी डालेंगे और ये हमने यहाँ पर 1/2kg mutton धोकर ले लेना है, जिसको हम जिंजर गार्लिक के पेस्ट से मैरिनेट करेंगे। जिंजर गार्लिक के पेस्ट का रेशो हमने 40-60 रखा है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके हम 15 से 20 मिनट साइड में रख देंगे। तब तक हम अपना मसाला तैयार कर लेते हैं। इधर हमारा घी गर्म हो गया है, उसमें हम खड़े मसाले डालेंगे। खड़े मसालों में हमने 2 तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, 2 हरी इलायची, 2 लौंग, 6 से 7 काली मिर्च, जीरा और sabut dhaniya दौंच कर लिया है। चटकने पर इसके हमने यहाँ पर 3 बड़े प्याज लंबे कट करके रखे हुए हैं, उनको ऐड कर देंगे। और प्याज ऐड करने के बाद थोड़ी देर तक हम उनकी भुनाई करेंगे, ज़्यादा हमें उनको लाल नहीं करना है। और साथ ही में हम यहाँ पर हाफ स्पून salt का भी ऐड कर देंगे ताकि प्याज में जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो सूख जाए। देखिए हमें इससे ज़्यादा इसको लाल नहीं करना है। और अब हम क्या करेंगे, हमने जो यहाँ पर मैरिनेट करके मटन रखा हुआ था उसको भी ऐड करके मसालों के साथ थोड़ी देर तक भूनेंगे ताकि मसालों का सारा टेस्ट मटन में आ जाए। और यहाँ पर हमने 1 टोमेटो की प्योरे बनाकर रखी थी, उसको भी ऐड कर देंगे। और उसको ऐड करने के बाद भी आ, हम थोड़ा सा उसकी भुनाई करेंगे। और अब समय आ गया mathaniamirch को ऐड करने का, जो हमने पेस्ट बना के रखा था। और अगर आप राजस्थान के बाहर के स्टेट के हैं और ज़्यादा मिर्च आप नहीं खाते तो आप मिर्च की क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं। ये बहुत तीखी होती है, इसमें कलर भी बहुत आता है। देखिए ऑयल सेपरेट होना शुरू हो गया है। और इसको इस तरीके से खुला ही चलाते रहें।
अब थोड़ी देर के लिए हम इसको लिड लगा देंगे। करीब 10 मिनट के बाद देखेंगे, देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब इस वक्त पर हम हाफ कप पानी का ऐड करेंगे। अगर आपको करी ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं, बट हम यहाँ पर लिपटवा ही रखेंगे। एक बार फिर से लिड लगा देंगे। और सूखे मसाले तो हमने अभी तक ऐड ही नहीं किए। यहाँ पर हम वन बाउल बाउल दही में सूखे मसाले मिलाएंगे, जिसमें हमने बड़ी इलायची का powder, garam masala powder, two spoon dhaniya powder डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे तरीके से इसको मिला लीजिए। अब आती है ख़ास टिप की बारी। अब इसी बाउल में हम वन स्पून mustard oil यानी सरसों का तेल ऐड करेंगे, जिसका एक अलग ही अरोमा आएगा। लाल मांस में आप सरसों का तेल ज़रूर थोड़ा सा ऐड करें। इस टिप को आप स्किप मत कीजिएगा अगर आपको एक्चुअल टेस्ट चाहिए तो। अब इसको भी हम इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता तब तक इसको चलाते रहेंगे। फिर से लिड लगा देंगे और 10 मिनट इसी तरीके से पकाएंगे। और 10 मिनट के बाद फिर से खोल कर देखेंगे, देखिए क्या कलर आया है। ऑयल पूरा सेपरेट हो गया है, आपका लाल मांस तैयार हो गया है। अब इसमें जावित्री ऐड करेंगे जो बहुत अच्छा फ्लेवर देगा इसको, और धनिया से गार्निश करेंगे। देखिए लाल मांस बनकर तैयार हो गया है। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं चावल या चपाती के साथ, चॉइस आपकी। तो चलिए सर्व करते हैं गर्मा गर्म। और अगर आपको पसंद आए तो शेयर ज़रूर करें। आपका एक लाइक से आपका कुछ नहीं जाता, बट हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। अब बनाने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर दें। मिलते हैं फिर एक और नई रेसिपी के साथ।